हालो एब्रिवन आज की वीडियो है मौक टेल्स के बारे में कट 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 हालो एब्रिवन आज की वीडियो है मौक टेल्स के बारे में मौक टेल्स हमारे लिए नहीं प्लांट्स के लिए बतलब liquid fertilizers और यह ऐसे fertilizers हैं जो आप अपने घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं 100% effective हैं और free of cost आप इने बना सकते हैं सिर्फ एक आद इसमें ऐसा है जिसके लिए आपको एक product purchase करना पड़ सकता है otherwise जितने भी बाकी के fertilizer हैं सारे free of cost आप आराम से घर से बना सकते हैं तो चली जानते हैं इन 6 fertilizers के बारे में कि आप इसे कैसे बना सकते हैं कैसे use करेंगे और क्या-क्या benefits यह आपके plants को देंगे चली शुरू करते हैं नमस्कार में हूँ पूजा एंड वेलकम तो में चैनल एक नीज सुबा हम सब प्लांट लवर्स अपनी प्लांट की अच्छी growth के लिए हमीशा concern रहते हैं और इसलिए कोई न कोई वह त्राइजर जो है वह उसके लिए ट्राइक करते रहते हैं कॉंपोस वगारा उसे देते रहते हैं यह स्लो रिलीजिंग फेटेलाइजर होता है जो कि लूंग टर्म के लिए धीरे धीरे रिलीज करता है वाटरिंग के साथ साथ और आपके प्लांट के ऊपर अपना असर दीरी दिखाएगा बट लिक्विड फेटलाइजर्स ऐसे फेटलाइजर्स हैं जो कि यह वाटर सल्यूबल होते हैं और प्लांट इन्हें बहुत जल्दी अब्सॉर्ब कर लेता है और इसके आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत फास्ट हो जाती है तो आज मैं लेकर आई हूँ ऐसे छे फटलाइजर्स जो कि बहुत जल्दी आपकी प्लांट के ऊपर अपनी ग्रोथ का जो असर है वो दिखाएंगे और आप इन्हें बहुत असानी से घर पर बना भी सकते हैं तो चल मैं leaf mold compost भी यूज़ कर सकते हैं और जो kitchen waste compost है वो भी यूज़ कर सकते हैं मैं preference करती हो Especially Summer season में leaf mold compost और kitchen waste compost को मिला के जो यह aa कबनाती है warum यह पूरिण की मैं अपनी आशरा हम चानने के बाद यूज़ करती हूं तो पूरी कि पूरी जो फ्रेश फार्थ है जो कि मैं प्लांट्स करूंगी उसको यूज करने की बजाए चानने यूर्ज Bul जो चानने के बाद जो लेफ्ट और बचता थी ऑफ्टर बच्छता है उसको रियूज करने söz्काई के पासे मैं इन वहक्तर और इस और tabii में 2-3 मुठों जो है वह रहा कॉंपोस्ट की डाली है मैं एक लू मुठी किचन वेस्ट कॉंपोस्ट की जो की लेफ्ट अवर था उसका वही यूस करती हूं और उसे 3-4 दिन के लिए ऐसे ही पानी में भिगो के रखती जिए और तीन चार दिन के बाद आप उसे चान के यूज़ कर सकते हैं और डारक्ली यूज़ नहीं करना है थी इस टुवान रेशियो में आपको से यूज़ करना है मतलब एक हिस्सा आपका जो लिक्विड है बना तयार है वह आप स्मॉल कॉंपोस्ट प्रेफर करती हूं और जो किचन वेस्ट कॉंपोस्ट है उसमें नाइट्रोजन और काफी सारे माइक्रो न्यूट्रियंट्स जो है वह पाए जाते हैं जो कि प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होते हैं तो इसे एक बहुत है उस टायम पे प्लांट को जरूरत होती है पाने की और बहुत क्ली उसे अब्जॉल करते हैं और आपका जो फर्टिलाइजर है वो वातरिंग एकसेस वाटइण के सात्थ वेस्टेज में नहीं जाएगा प्लांट उसे अब्जॉब करेगा इस पैशली इंडॉर πο让 में कभ तो उच्छे से डीकॉम्पोज और हो जाएगा और आपके कॉम्पोज का पार्ट बन जाएगा और दूसरे टाइप का फटिलाइजर है यह काव डंग के फटिलाइजर काव डंग यानि की जिसे हम गोबर की उपले भी कहते हैं तो उसको यूज करने के लिए अगर गाए के ग पानी के साथ डिल्यूट करना है मतलब एक हिस्सा आप यह लिक्विड फटिलाइजर काव डंग केक का लीजी और उसमें 8-10 हिस्से जो है करीब पानी मिलाइए और फिर आप इसे प्लांट की सोयल में दे सकते हैं यह सभी फटिलाइजर की डिटेल वीडियो जो है वो मेरे आप इसकी मिस्टिंग अगर सीट की उपर या उसकी सोयल के उपर करेंगे तो आपकी सीट जामिनेशन जो है वो बहुत अच्छी होगी और यह तीसरा फटिलाइजर बना है नीम लीब्स और लेमन ग्रास के साथ यह आपके प्लांट को इंसेक्ट से बचाएगा उसकी ग्र लेगे टाइम टू टाइम तो उसमें यह प्राइबं जो है वो नहीं होगी और साथ ही जो लैमनोग्रास में डाली होगी उसकी वजह से मुझा है वह आपके गार्डन में नहीं आएंगे और लैमन को अके अप मिस्टिंग क्लिय का बनाके अब आसाइब सुद्ट पर लीकी इसको बनाने के दो तरीके हो सकते हैं, पहला जैसे मैंने बनाया है, कि लीम की कुछ पतियां लीजिए, उनको छोटे-छोटे पीसीज में कट कर लीजिए, और ऐसे ही लेमन ग्रास की भी पतियां लेके उनने भी छोटे-छोटे पीसीज में कट करके, सोक करके 2 लीटर पानी म को पढ़ा रहने दीजिए कम से कम तीन से चार दिन के लिए और तीन चार दिनों के दोरान उसको थोड़ा-थोड़ा हिलाते रहें और नीम और लेमन ग्रास ऐसे दो चीज़ें हैं जिसमें फंगस ग्रो नहीं होती है तो इस वज़े से आपको टैंशन लेने की ज़रूरत में है तीन-चार दिन में आराम से वह तयार होता रहता है अगर आप यह नहीं करना चाहते हैं यह आपको कुक्ली अपना तयार करना है तो दूसरा तरीका है बॉलिंग के थूप आप दो लिटर पानी के अंदर दो से थोड़ा जादा बना लीजिए पानी ले लिजे पानी और पानी मिलाके आप उसे प्लांट को दे सकते हैं और अगर आप इसकी पत्तियों के उपर मिस्टिंग करना चाहते हैं तो एक पार्ट यह लिक्विड फेटिलाइजर का लीजिए और उसमें तीन की बजाए आप चार गुना पानी जो है वह एड़ कर लीजिए और फिर आप प्लांट के लिए बहुत रांटिक्विड को कंदिन कीप कर Bapt करता है प्लांट की प्लांट की जो सवाइल है उसको भी पर प्रड़क्ट आता है ओनलाइन आपको मिल जाएगा सीवीड एक्सट्रैक करके लिक्विड फॉर्म में लीजिए वह ज्यादा बेनिफिशल रहता है अदर्वाइस यह पाउडर या फिर ग्रैनुलर फॉर्म में भी आता है लिक्विड फटल बनाने के लिए आपको लिक्वि फटलाइजर आपको लेना है 3-5 ml तक के बीच की रेशियो जो है वह जाधा तर सजेस्ट की जाती है यह सभी तरह के प्रोड़क्ट का अलग अलग हो सकता है जो भी बॉटल या जिस भी कंपनी का प्रोड़क्ट आप यूज करते हैं वह कम यह जाधा स्ट्रॉंग हो सकता ह समटाइम तो उसके उपर इस्ट्रक्शन लिखी रहती है कि एक लीटर में आपको कितना डालना है उसे आप जरूर फोलो करें और उसी डिलेशियो के अकॉर्डिंग आपको सीविट फटलाइजर को यूज करना है अगर आप प्लांट की सोयल में देना चाहते हैं तो एक ल बनाना बहुत आसान है बर थोड़ा सा टाइम पीरेड इसके लिए लंबा लगता है और इसके लिए आपको पहले से प्रिपेर रहना पड़ता है इसके लिए भी डिटेल वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी और अभी के लिए मैं आपको बता दू किसको कैसे बना है इसको बनाने के लिए आपको एक हिसा लेना होता है जैगरी यानि की गुड तीन हिससे लेने हैं आपको फल या सबजियों के छिलके और बाकी के दस हिससे जो है वो आपको इसमें पानी का डालना है यह जरूर ध्यान रखें कि आपका कंटेनर कम से कम या आपकी बोटल क को टाइटली बंद कर देना होता है हर तीन-चार दिन के बाद स्टार्टिंग में आपको यह करना पड़ेगा उसके बाद गैस रेलीस होने का जो प्रोसीजर है वो कम हो जाएगा इसको बनने में लगते हैं तीन महिने अगर आपका बायोंजाइम रडी है तो आप उसको ड सीजर के साथ उसे बनाइए तो नेक्स टाइम वो तीन महिने की बजाए डेड़ महिने में आपका बनके तयार हो जाएगा क्योंकि इसमें वह बायो कल्चर जो है वो अल्रडी इंटर्ड्यूस हो चुका होगा तो बहुत कम टाइम चीजों को डिकंपोस करके तयार कर देग काफी लंबे टाइम तक चल जाता है काफी तरह कि अलग अलग टाइप के बायोंजाइम जो है वह आप बना सकते हैं और एक बायोंजाइम जो सिट्रिस फुरूच के साथ बनता है उसे क्लीनिंग के लिए भी यूज किया जाता है तो मैं सज़ेस्ट कर रही हूं आपको वी करना है बायोकी प्लाट की लिए इसको बहुत तेज exposed करता है और उसको कर ब्रेकदवन करके बहुत जल्दी ko यूज के लिए यूज पर्रसुल के लिए त्यार क्रविक लिए अगर आपकी स्टैमिनठे direction या आप सारे chemical fertilizers use किये हुए हैं तो यह fertilizer जो है बाइंजाइम का यह आपकी soil को रिपेर करने का काम भी करेगा और अब नंबर 6 पे है कैसे fertilizer जो कि बिल्कुल free of cost है और उसके लिए कोई मेहनत आपको करने की जरूरत नहीं है वो है यह rain water rain water रिच होता है नाइट्रोजन में और कुछ अराम से यह मिल जाता है जहां पर बारिश पहुंचती है वहां पर बारिश का पानी मिल जाता है उनके लिए आपको यह effort करने की जरूरत नहीं बढ़ेगी बट आपके जो प्लांट्स चट के नीचे हैं या indoor प्लांट्स हैं जहां तक watering जो है वो बारिश के जरिये पानी नही की जरिए लिए और कोई खास मेंद भी आपको नहीं करनी है इंडॉर प्लांट्स की ग्रोथ जो है वो इससे बहुत अच्छी होती है तो यह सारे फ्टलाइस बना के आप अपने प्लांट्स को दे सकते हैं अब आप पूछिंगे कब दे सकते हैं कितने टाइम के गैप के ब फेलेबल हो इसको स्टोर करके भी आप अराम से रख सकते हैं बाकी की फटिलाइजर जब जरूरत हो तभी बनाएंगे तो जादा अच्छा रहेगा थोड़ा बहुत बच जाता है तो नेक्स्ट वीक तक के लिए आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं बहुत जादा हैं तो आपको आज की वीडियो और यह इंफोर्मेशन अच्छी लगी होगी प्लीज इस वीडियो को लाइक एंट शेयर करें मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करें फॉर दे लीटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन्स अन्यावाद